वेल्कम बैक, अब हमी अब को सेशन मा, केई सेशन उरूमा, दुटिंटा सेशन उरूमा, अब हमी नया अक्ट मां इंट्री गर्षों, अब हमी कवर गर्षों, नेपाल चाटडे कांटेंट अक्ट, हुन तो यो तो पे अरला यो अक्ट नया आता नो लागला, किना बने यसम अब हमी चाटडे कांटेंट स conservative का भड़े महां कुला गर्षों, दूसताई, ICAN का अब कांचिल found Channel Company member का भढ़े महां कुला गर्षों, तेस्टे तपले audit मा code of conduct पढ़नु भाक होला, नवे पढ़नु उन्नेश, तेसको code of conduct काँ भटा आयो, त्यो की न बन्यों, वन्ने कुरार पनी आमी यह चाप्ट मा गर्षू, तेस्टे हमी नेपाल चाड़ोडे अकांटेंट आक्ट अंदर गदर रहे रहे, punishment रुखे के उना आकेन वित्र, रा मेमबर पनी हुशन, तेको हमीले कुरा गर्द आमी CA को बारे मा कुरा गर्षों, तरा साथ साथ मात शाथ मात त awakर रे मेमबर ल्या पने, आमी इंक्लूड गर्दे रहे का हुँश्ह 00, रे मliftर भीज़ गरियेको त्यों authenticate गरे रहा त्यसमा अईले सम्मा थीन चोटी अमेंड्मंट आईसाखेको छा नेपाल चाड़रे कांट्रेट फर्स्ट अमेंड्मेंड्मेंड्को त्यस्थे नेपाल लग। गरने माग मा आकुराई सा रहा केई नेपाल को समसोधन गरने 2015 ले पनी केई समसोधन गरेको रहीशा अब यो आक्ट मा पूराई एकदमें तपहिए को छाई ड्रास्टिक चेंजे जरू तेस्टो केई पनी चेंजे जिन्नार ले गरेको छाई न यो आक्ट मा महिले जती पन इंक्लूड गरेको चुँ आजा सम्मा सबई एमेंड्मेंट इंक्लूड भायर तपहिए सम्मा नोट एभाइलेबल छा आमी एस बित्र एमेंड्मेंड्मेंट चेंग की हो बनेर इस्पेसिपिकलली ख्याल गरनू पने तिस्तो ठाउं खाली थोरे थोरे कटे-कते चेंग सो जुन रिलिबेंट पनी चैए जो है जर पचतार मा गरियेकु चेंग मा तेई भायर हमले क्या करम एसलाई एमेंड्मेंड्मेंट भनेर चाहिए आमी नसो चाहूं, सिधा आमले जिये छ, टोट्टल आजर सम्मकोने यही नहीं हो बने रामले स्लाई कभर गर्छूं, रा कते कते ही तो पहला है जहीं, निपाल चार्डडे काउंटेंट रूल को पनी तो पहला है किया को आर था पाउने होनु परने हो न सक्ष, तो पनी मले इंक्लूट गर देखो सो, त्यस new पनी मैंनि अमेंडमेंट और भई राहे को थियो होला, त्यस new content लहे पनी असमा on include गरे कई सह, अब रूल architect, act लाई support गरना आयो rule, रूलाई support गरना आयो फेर डाइरेक्ट्टिब शरू, ठेक्स हा। मतलब रूल बने पनी, एक्ट बने पनी, डारेक्टिब बने पनी, अल्टिमेटली कानुन ने हो, लो ने हो, तेला आमने इंक्लूड गर्रा पढ़नू पर्छा, कथी ठाव मा नेपाल चार्डड एक्ट मा शेहीं, यो चेह आमी प्रिस्क्राइब गरने छाहू बने लेक दिन प्रिस्क्राइब गरीने छा बने र, तेस्पशी रूल मा आमी पची बिस्तारे प्रिस्क्राइब गरूँला, रूल रेगुलेशन्स मा आमी तेला है प्रिस्क्राइब गरूँला, यो कंसेप्ट को साथ मा, रूल सुरू पनी डिबलाप भागो, र तेस्ते बुक बटे एरेर नहीं, आमले एसलाई पड़ामला, लेखनु परने जहाँ छो, त्यो मत पहलाई बन्दी आलशू, आमी शुरू करूं सब्बंदा पहला, यूनिट वान को, चैप्टर नमर वान, प्रिर्मिनेरी बन्ने पाट पड़ा, सब्बंदा फर्स्ट मा, सेक्षन व बन्दा अगाडी नेपाल मा, आइक्यान थिये न, तेस बधिर्पन बन्दा अगाडी नेपाल मा, अडिट गरने प्रोफेशन ही थिये न, ता बन्ने प्रस्ट ना होँश, ते दिखेर, आइक्यान न भए पनी, औरको यवडा एक्ट थियो, जस अंतरगत, नेपाल मा, मार लाए पाणी, आमने एसे बीत्रले अएउ, जो सीयर उनुँँच, आमने इसे बीत्रले आएउ, ते दर वृडा कुराच यह याद गरने पर ने कुराखिया हो इखाली, सीय बन्को अडिट मात्रे यह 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 कुराथ पनित लिए ख्याल करनी है, आमने रजिस्टर् वहाँ ले अडित रिपोट मा साइन गरने हुँँछा तो चार्टड एकाउंटेंट को मीनिंग हामी अडिटर मात्रे वही नौं हमी यहले अरू पनी बिबिन्ना काम अरू गरने सक्षों खाली हमी नेपाल को सिनारिय मा कुरा गरने हुँँछे मेजरीटी आमने कुरा बुजदा अडिट बनने मात्रे प्राया चासो बुजी राखे कासों त्यों मात्रे आम्रों फिल्ड से वही न अब हमले अडिट गरों या अरू फिल्ड गरों जे सुके गरों सब हैले रेगु को जुन आमरो लेखा बेवसा है छा लेखा बेवसा है प्रतिचे सामाजिक रिकोगनिशन बढ़ाउनु पर्यों समाजेते चिनने र समाजेते ले विश्वास गरने भातारण बढ़ाउनु पर्यों र पबलिक मा लेखा जो खा इसाब किताब अरुको चे इंपोटेंस पनी परेंस प्राण आम्लें बुझावनु पर्यों किना गराखन फर्स है इसाब किताब जिणा बनाउनु पर्स है किना सरकार लाए करती औरण भी पर्स है किना राज असोच्वह्त हो चली गरना हो देन से तैकμ रब फर्दर आमले ultimately accountant जसले काम गर्षन, accountant अरू, उन्हेवर लाई पनी उन्हेवरको responsibility पनी आमले सम्झाओनू परने बहुए, responsibility पनी उन्हेवर लाई आमले monitor गरनू परने बहुए, तेसको लागे आमले Nepal चाटट एकाउंटेंट एक्ट ले रायों, ultimately यो सवाई गरी सेके आमले गरने बहुए, को country का economic development मा हो, आमले तेसे मा भागलीनू परशा, आमले तेसे मा साध्दीनू परशा, ultimately योड़ा accountants को, आफनो society प्रती, आफनो company प्रती कोस्तो दाइतो होनू परशा, उले company मा चाहिं कोसरी काम गरनू परशा, जुन company उले accountants को मा आयर गरे को शा, उसलाई चें, उसको responsibility क्यो हो तेस मा, उसको importance क्यो हो company मा, योकर आरू पनी आमी यो act बढ़ा चे regulate गरने वाला further उसको development को लागी, उसको promotion को लागी, accounting मा काम गरने संपुर्ण बेक्तियोर को लागी, promotion को लागी, development को लागी पनी आमी यो act लिए रा आयो, मतलब आमी नेपाल chartered accountants act मा, आमी अधिटर को मातर ही कुरा गर देनो, आमी अकाउंटेंट को कुरा गर सो, chartered accountant को पनी कुरा गर स यातर आकनू CA भाय पची, derive field यावड, audit field यावड, job field यावड, business अरू पनी छा, बिविनन फिल्ड अरू शा, औरू तपली अरू cost accounting का अरू पनी गरना सक्नुन सा, law को practice पनी होना सक्सा, बिविनन फिल्ड अरू शा, ती फिल्ड अरू सबाई मा, ultimately तपे CA हो वने, या तप section 29 रra section 49, ठेकशा, यो चाहिं, पच्छी नेपाल सरकारले comments करने छ, तर त्यो बंदा बाय करू, सब्बै सेक्षन, सत्र माग 2013 बाट शुरू भायो, सत्र माग 2013 बाट नहीं, जुन डेट बढ़ यो publication भायो, थेई डेट बढ़ यो act applicable भायो, सर 29 रra 49 के होता, बनने कुरा को को लागी, आमी जब सेक्षन 29 पुगा हो ला, तब येसको भायो मा कुरा करू हो ला, ये चोटी मले तबले सट्ट एक चोटी देखाई दिए, क्ये रहिसा, आमले थोरे बुजन को लागी, section 29 राएक चोटी हो लागी, no person shall be entitled to provide auditing service without obtaining the professional certificate, यो section 29 section 29 COP संबंधी कुरा करदेश, further S मा, तबले येवडा कुरा CAP 2 मा, audit मा सायथ पढ़नु भागो स, नवब येवने CAP 3 मा, येवटा audit act बनने स, जचले, government audit को बारे मा कुरा कर स, सरकारी निकाय औरको audit करने process को बारे मा कुरा कर स, और government entity औरको audit करने को लागी, छुट्र योटाब बड़ी च, जसले आमी माले खाप परिछेक बन्छू, अडिर जेनेरल, अडिर जेनेरल मा काम गरने जोपनी ब्यक्तियार उन्हुंछ, वहाहरु सबई C.A.R.A. उनु जरुरी छाईन, वहाहरु बन्ने को लोक्सेबा पास करने तेता को थुबड जानु जानु उंछ, अब audit तो वहाहर ले पनी गरना पाउनु नुछ, ते यो एक्ट मा भनना ता भन्यो, कसे ले पनी प्रोफेशनल सर्टिफिकेट ना लिकान अडिट गरना पाऊ देना भन्दी रहा धा खेरी, वहां अरलाई समझ्या परनी भायबकारन ले करदा, यहां अरुकुने निकायर को अडिट गरना को लागी चाहीं, नेपाल सरकार लेच हुट्टे योटा कुने प्रोफेशन गर्शा, कुने रेगुलेशन गर्शा बने, त्योने अप्लिकेबल हुन्च, आमले बने को यहां अप्लिकेबल हुदाई ना बने रा बनियो, र स्वय अनुरूप यो सेक्षन 23.9 मा जब सेक्षन 29 आ आयो, तह बक्ये बनियो, यो 29 चाहीं पची अप्लिकेबल गर्ने हाई बने रा बनियो, किना बने, ते थिखेरा को समय मा सबय जाना संग COP थिये ना हुला, COP बिस्ता रही सबय जाना ले आमले बांट दे थियो, चो C.A.R.A. मेंबर अरूस वहां आरले बांट दे थियो, ते थिखेरा समय मा उत्यों COP बने रा न बांडून जल समय पनि, अरूस वहां ले अडिट ता गर्दे उनुन देवला, अडिट ता पक्के बनी गरनू परियो, ठेक्सा, रव्वान सबय जाना ले आमले COP बांट थिखेरा सेक्शन 29 एफेक्टिवली एप्लिकेबल भायो, फर्दर, अडिट अक्ट पनी बनियो, जून अडिट अक्ट ले मालेखा परिचेकवला कुरा आरू गर्यो, निपाल सरकार ले सरकारी निगायक अडिट गरना लाई, मालेखा परिचेकला छुट्ट गरनेशा वनने कुरा आरू, सेक्शन 29 को सेकेंड पार्ट मामले कुराब बुजियो, तेस तही 49 लेकिये बन्यो, चुडि तेला यहरू, 45 सम्हा मेले बुख मार आखिदे कर रहीशु, सजीलो के बो तपलाई सेक्शन 49 पढ़ने ही परेना, मतलब आजको डेट मा तपलाई त्यो सेक्शन 49 न पढ़नु बाय बनि तपलाई के ही फरक न परने रहीशा, खाली माले तपलाई, प्रूब को लागी, भूक में देखाई दिए, 45 बंदा पसाड़ी तपलाई, रिलेवेंट छाहिना बने रहीशा, 29 लेकिये बन्यों, COP न लेकिये बन्यों, Certificate of Practice न लेकिये बन्यों, पाइदेना बन्ना साथ, जब तिरपन्ना मा नेपाल चार्टेटे कांटेंट आक्ट सत्र माग 2013 बन्यों नी उलेकिये बन्यों, COP बिन अडिट गरना पाइदेना तरह, समस्या के बहिए, आइकैन तो बन्न परियोु, आइकैन बने रा त्यसमा चे बिबीन न डिपाट्मेंट तेरु बन्नू परियो, त्यस पची policy COP को फर्माट तयार गरनू परियोु, डिजाइन गरनू परियो, COP को लाएप्लिकेशन लीनू परियो, यहरनू परे हो, COPC गरनू परे हो, हाँ आजको आजको बोली को बोली होंचा ता, टाइम लाख्षा ते वहरा, Section 29 लाक्ये बन्यों, पच्छी यवडा नोटिस निकालेर, त्यों अपलाई गर हमला, बांकी चाहिए आमले, 17 मांग्स ब्याजातिरपन्न बाटाई शुरू गरे यहां बने रहा, बन्यों, रहा, Section 30, 2013 मां जब नेपाल चार्टर एकांटेंट अक्ट आयो, यो बन्दा अगाडी पन नेपाल मा अडिटिंग प्रोफ्रेशन थियो, वला नीत, तेसको लागी चाहिए, ते ती खेरा नेपाल मा, नेपाल मा यवटा अर्खो एक्ट थियो, नेपाल चार्टर एकांटेंट आग्ट आउन बन्दा अगाडी, अरको एक्ट थियो, जशले आमी, अडिटर्स एक्ट, 2031 बन्चो, ते ती खेरा, 2013 साल बन्दा अगाडी, जो पनी आमरो, सीय और उन्चा, जशले अब नेपाल मात आइकें थियो, जशले इंडिया बटा स अरुण उन्चा, रव वहार ले आम ले रजिस्टर एकांटेंट आग्ट आउन बन्दा अगाडी, जो पनी सीय और उन्चा, वहार ले पनी आफुलाई, आरे काई रूप मा यहां राखनवा आको थियो, रजिस्टर एक्ट मा राखिये को थियो, तो जब नेपाल चार्ट अरुट एकांटेंट आग्ट आए हो, जब इसले पुरे रजिस्टर एकांट आग्ट आग्ट आए हो, अब उन्चा, आरे को मनीटरिंग, उन्चा चाहिए डेवलाप्पेंट, उन्चा प्रोमोशन को लागी यह एक्ट बन्यो, इसको मिनिंग 100 रुप मा और को एक्ट तो एकांटनीनीओ गरी राखेःखव शर्णि, त्यो छैंए फ्पेरी बचीरण शर्णि, त्यो छैंए फ्ट ले बंद बाखवें, एक्ट खरेज बाखवें, तर यश्को राइट र्लाइट आए हो यह एक्ट आंधर गुपुधीर आग्ट आअपर न पसाः बावल्किश अनि, where an auditor who is recognized by Office of Auditor General under any law in force is recognized as a recognized auditor for the purpose of that law, such recognized auditor shall, after the commencement of this Act, be deemed to be mean of member having professional certificate under this Act. पहिला जू नाम्रो, COP अरू दिने थियो, registered auditors, sorry, auditors act अंतरगत, तियो चेहीं Office of Auditor General ले गरनू थियो, यहां बटा उन थियो, अब, once, ठीक्सा, Office of Auditor General ले थिखे रहा, अफुले चेहं auditor बने रहा, रिकोगनाइज गरे रहा, जजसला auditor को license दिनू भाको थियो, वहाहां रू प ठीक्सा, और automatically वहाहर ले आमले COP दिये को बने रहा मानियो, अब, COP दिनको लागी चेह, टाइम आमले लागला, तिसको लागी section 29 ले चेह, आमले केई समय डिले करें, बाकी automatically वहाहर ले चेह, COP पाउन भायो बने रहा, आमले बन दियो, और automatically वहाहर ले, Member with COP आमले बनाए दि जो जो एसमा, Auditor Act मां दोर्ता हुनन धियो, अब, हमी शुरू गरूं, Nepal Chartered Accountant Act section 1, अमले subsection 1 रटु कुरा गरूं, अब, हमी कुरा गरूं, सिधा, 2020 को क्याप 3 RTP को कुई सा, के रही सा, Mr. Mohan Lama, obtained the certificate of Auditor of Class B, Person to Auditors Act, पुरान वाक्त अंतर गतु वहाहर ले, Class B को लाइसेंस ल अनु बायो, due to some critical problems in Australia, he returned back permanently to Nepal in Karthik, 2076, now he is contemplating of carrying accounting profession in Nepal, he applied to ICAN for membership of registered Auditor in the month of post-2076, the council of ICAN is in confusion whether to issue Mohan Lama membership of the institute or not, advise the council of ICAN on the light of Nepal Chartered Accountants Act regulations, के बायो, 2021 को अंतर गत वाले license लिनु भाको थे, 2014 मा हुआ अस्टेलिया जानु बायो, के कारन बस हुआ 2006 मा नेपाल फरके राउनु भायो, राभ मा वन्देनु नुन सा, मला है registered Auditor को license देऊ वाने रा ICAN बाटा, टेक्सा, answer एरनुस, Section 16.3 of Nepal Chartered Accountant Act, आमी पढ़ा हुला, प्रोवाइज दाट, membership of registered Auditor shall subject to Section 18 be granted to a person, who has obtained the certificate of Auditor of Class B, C और D pursuant to the Auditor's Act at the time of commencement of this Act. जब तिरपर्न साल मा यो Act commence भायो, एधी कुने बेक्ति ले, यो Act commencement उने बेलामा, B, C या, D को license लियेखो त्यो Auditor's Act अंतर गात बने, आमी उनियोरू लाई ने यो फेरी license प्रोवाइड गरने सौं, R.E.C. लाई दीने सौं, मतलब नया IC license आमी issue गर देनाम, जब को यो Act commencement उने बेलामा, Auditor's Act अंतर लाई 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 चो, वहार लाई चो आमी आरे को license continue गर दिन्चों, registered auditor को. फेरी Section 19, Subsection 3 लेके बने बने, Section 19.3 of the Act provides, where a person having possessed the qualification to obtain the membership person to Subsection 3 of Section 16, पढ़ूला आमी, desires to have or his or her name registered in the membership institute, E or C shall submit an application to the institute no later than 6 months after the date of commencement of Section 29 and 49 of this Act by Government of Nepal upon notification in Nepal Gazette, Nepal सरकार ले, after Nepal Gazette, official letter, Nepal Gazette बने को Nepal सरकार को official document, तेसमा notice निकाले र, Section 29 commencement बने को date, एदी तोगी देको साबने, ठीक्सा, तियो date बड़, 6 माईना सम्मा, जज़स ले application हाले काशन, तीने अरले आमले आरे को license, Nepal Chartered Accountant Act अंतरगत दियूं, a person who fails to submit an application for the membership within that period shall not be entitled to obtain the membership as referred to in this Act, अब, त्योच हमेना बित्र यदी कसले membership apply गरेना बने, याद राक्नोंस, उनियर लाई अब, Nepal Chartered Accountant Act अंतरगत रहरा, आरे को membership दिनाईना, मतलब सिधा कुरा क्ये बायो, जो Royster Auditor ले, आईकेन अंतरगत continue गरना चाहान उन्तियो, वहार ले की गरना पर्यो, त्योच हमेना तिर्पन्नमा जब यहरा Act बन्यो, त्योच हमेना बित्र तपाई अरले सब बईले, आईकेन मारा membership ले नूस बन्यो, यह दी, त्योच हमेना बित्र न लिएको भई, उन्योच अरले मेंबर्शिप न दीनी कुरा भई, अब यह क्वेस्टन मा अमले ख्याल गरनू पर्यो, त्योच भई, सेक्शन 29 को इफेक्टिवने सकाहिले होता, वहां ता, 2040 मा वहां अस्ट्रेलिया जानू भई, अब यहां भीच मा कताई सेक्शन 29 इफेक्टिव भई होला, वहां 2076 मा आयरा नेपाल मा आयरा प्रैक्टिश गरना चाहन होन्छ, पने, यो 2076 मा बड़ा बैक आउंदा, सेक्शन 29 को इफेक्टिवने स्ट्र यहो, यदी 6 मेना को बित्र परे बनता, सेक्शन 29 को इफेक्टिवने से अगाडिने वहाई साके को सावने, मा लेच हम्मेना भीत्र यह एपलाई गरना सक्नू भईना, अब आमने के था पानू परे, कई ले एफेक्टिव भई होला, सेक्शन 29 के बन्यो, सेक्शन 29 and 49 of the Act was made applicable by Government of Nepal with effective from 2059-41, डृजा तिर पान न साल मा यो ऐन आयो, तिव तिर पान न साल मा यो अढ़िए यो आघ्टिव दिवने साल महा, यो अध्ट आयो 2023 महा, फीर के ले बन्यो, अपटिजाउ, लेखन के पनिपरते ने खाले बुजनू ओला, यो Act I.O.2053 मा जस्मा क्ये लेखियो नेपाल Chartered Accountant Act I.O.2053 मा जस्मा क्ये बन्यो Section 29 shall be made effective later on अब तेश भए Section 29 कोईले effective भःता नेपाल सरकार ले नोटिस निकाले रा 2059.0401 देखी यो applicable बनायो अब Section 19 subsection 3 लेके बन्छा एदी कोई existing auditor आक्ट अंतर गद existing जो रजिस्टर आडिटर अरुन्छा वहार ले नेपाल चाटड एकांटेंट आक्ट अंतर गद आरो दर्टा आउनू परने उन्छ वहार लाई यो आक्ट अंतर गद COP दीए नेच बिच मान डिस्प्यूट भःओ तीर परना साल देखी वहार ले चाहिए अमी कीना यो आक्ट मा आऊने हमी आउधे नम इसता कुर आरपनी गरनू भःओ अब अब हम्रो केस मा क्ये समस्या भःओ अर्नूस 2059 मा वहाले 59 पलस 6 months, 4 बट 6 months मा मा वहाले अपलाई गरनू परनी अपलिकेशन आलनू भःओ अपलिकेशन आयो पोश्ट 2076 मा अब मेरो प्रस न विल मेंबर्शिप इस्यूद तो इम एंसर इस नौ। किना पने वाले अप्लाई करने परने थियो। 2059-0401 देखी 6 months भीत्र अप्लाई करने परने थियो। अनि मात्र वाले मेंबर्शिप परने थियो। अन्सर एरनुस के साइक्जुदी। By inferring the above legal provisions of the Act, Mr. Mohan Lama should have applied for the membership of R.A. within period of 6 months from 590401, but he has applied for membership on Fagun 2076. The time limitation for applying of membership is expired, thus Council of ICANN cannot issue Mr. Mohan Lama membership of ICANN. अब जसले तेतिके राइ apply गरनु भाये ना, वहारो छुटनु भायो, तेरे R.A.R. रूनोला वहारो जोले apply गरनु भाको थिये ना, वहारो छुटनु भायो, अब वहारो ले फेरी apply गरना मिल दाईना। यो रायो, section number 29 को effectiveness र निपाल मा C.A.R.R. को कसरी जाये, आमले यहारो एक्ट मा बनने कुरा रायो, अब आमी जायो, actual act शुरू करूं, section number 2 देखी। सवन्दा, first मा आयो, definition, सदै जाये, act मा, section 2 मा आयो, definition. अब फर्स्ट मा, यह act मा, definition शुरू की केचा, एक्चुटी हेरो, यह definition अरू यहारो बनना, बेटर के होंचा, हामी, यह definition लाई, जाया, जाया, section होंचा, त्याया, त्याया, पड़ देखी। अब, I can, institute बने को, I can, Council बने को, I can को Council हो, Chairperson मने को, ते Council को Chairperson हो, Vice Chairperson मने को, ते Council को Vice Chairperson हो,έ, ça Council को Member हो, Councilor बने को, ते Council को Member हो,Seak machinery बने को, section 38 को Secretary हो, Member हो, CA 야 आया, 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 जाशली, Membership लिएखो, lenो Laadvisht. अमले सेक्शन परदाई जानाधा आप है भुजने चीजो तही बार डेफिनेशनले आमी यदी पाची फरकर आर अरे होने आमले सजीले होला आमी सीधा जाऊं सेक्शन नमर 3 मा दिशा भाई Establishment and Provision of the Institute आमी Nepal Chartered Accountant Act को सेक्शन 3 मा आप गयो याद राखनोश इस Nepal Chartered Accountant Act has been formulated to establish ICANN सेक्शन 3 लिक्ये बन्स An institute by the name of Institute of Chartered Accountants of Nepal is hereby established for the development of accountancy The institute may be called as Institute of Chartered Accountants of Nepal in Nepali language रहाईशको head office काठपन दुमाउने रहाईशले आमनो नेसेशिटी अनुशार training center branch sub-branch रू नेपाल वित्रत जहाँ पनी खोलना सकने सा यह सेक्शन लाई मा लेक्ट अपला एक्स्पेन गरनू पर ने कही रही नारे सा सेक्शन 4 I can shall be autonomous, body corporate with perpetual succession तो पला एक कंपनी जाग्ट याद सा बने autonomous र body corporate with perpetual succession मने को क्यो हो मा आईकेन को member हो I may come and go, I can always exist मत member हो म अईले छू सायद कती बर्स पजी मत आईको member रहन ना होला कती हमरा पुराना member होरू अईले उनून ना होला कती जाना को death पनी बहिशे क्या होला कती जानाले membership पनी छोड़ दिनू बहिए होला तर I can निरंतर चली रहन्छ कईले समा चल्छा फर्पेचल समा चली रहन्च I can चलो ने मानच होरू सक्षेशन को ठाहई रहन्च member को चुनाप बही रहन्च I can को council member को चुनाप बही रहन्च none-naya member फालُ councilor ला जिताई रहन्च Thyogen फोड़ाMr. I can चली रहन्च member आउं सान्च I can को युणा separate seal उन्छा तपर शब्बले था चा आइकान को छुट्टा ही चाप चा आइकान ले पनी वड़ा इंडिविजल जसते ही एसे टरू आपनो पर्पोस को लागी ठीक्छा उसले चाहे आपनो पर्पोस को लागी एसे टरू अईकान ले ऐसे चान मत ररे धिकाई चाहे राई दिभव जिसक लागी ठानो पर्पोस की बैट को अइसे ौन को मोड़ा को इकल शुरू मा तबला दिखायाक सब्या गाई प्रेस बैंक लिम्टेड बर्शेस आइकेन याने रहा है, आम यह लाई पची आया रहा बेट सहूं, यो की रही सा बने रहा, अब फर्दर कुरा गरूं, सेक्शन नंबर 3 पची 4 को भायो, सेक्शन नंबर 5, आखिर माँ आइकेन को उदेश से की होता, हिख्ञा, फट रहा, आइकेन को सेक्शन जाएकेन यान अबजेक्टीब सा, तक सेक्शन अबजेक्टीब सब्केटीब सा, यह रहाक सेक्शन आफड सेक्शन बंक्राईर करननु पर सा, ज 오른 रहा of the nation, ultimately, economic development मा पुयां। 2. Enhance social recognition and faith in accountancy by raising awareness of general public towards importance of accountancy and the economic and social responsibility of the accountants. 3. Develop, protect and promote accountancy by making accountants understand the responsibility towards importance of the accountancy and accounts. अब यो तिंटा पड़ता है तो बले की बेख्याल गरनुगो थाशा? This is objective of Nepal Chartered Accountant Act. अब अमा लाई बननुगो एक्ट मात्रा ही बने रता हुँँदे न, एक्ट ले, एक्ट ले इंप्लिमेंटेशन गरने वड़ी बनाउनु परियो, त्यो बड़ी की न परियो, त्ये एक्ट इंप्लिमेंट गरना परियो, त्ये आटको उदेश से पुरा गरना बन्यो, त्ये हिता हुँँचा वला इसको अब्जेक्टिव बनी, त्ये बरता पहिले, एक्ट ले नेपाल चाड़ोट अब्जेक्टिव बनी, अब्जेक्टिव आइकन को पनी हुँचा अब्जेक्टिव बनी, पॉब्लिक ले त्येसमा रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन पनी, मानोसर त्ये ले रिलायवल पनी हुँच, त्ये बरता रिलायवलिटी को लागिने, त्ये बरता पहिले, आटिकल शीप को यड़ा प्रोविजन लेयो, जहां तपहले, सीए पास गरी शकनू भाई, पची त रिलायवल, त्ये बरता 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 अब्जेटीब आइकेन तपले यादगरनु होला, इसमा मेले बुजावनु परने कुरा अरू केपनी सहीना. Section No. 6, Simple आइकेन को नाम, आइकेन को लोगो या आइकेन बढ़ा आउने Certificate अरू खाली आइकेन ले मातर दिना सक्ष, अरू कसे लेबनी के चलाई, अनगरी फुट माई यूजगरना पाम देना. Upon the establishment of institute, pursuant to this act, no person shall be allowed to use the name or emblem, emblem मने को चुहाब, logo, resembling the name of the institute, or to provide certificate of any type to be granted by institute to anyone or to give directions of any type to anyone on behalf of the institute, as well as to exercise any such powers as may be exercisable by the institute. सिधा कुरा, आइकेन बने पछी संपूर्न काम आइकेन ले गर सा, अरू कसे ले इसको नाम, लोगो या इसको चे पावर अरू यूजगरना पाउंदेना. सब्सक्राइ काम आइकेन लेने गरने रही सा. चेप्टर नमर तू में अरू के बने शाइना सिंपल चेप्टर सा, आइको तप यूजगरने पढ़ना सक्नूर्ण सा. Hey guys, we hope this video was useful for you. And if you want to watch more videos like this one, please like and subscribe to our channel now. Also, you can download our app on Google Play as well as App Store. We wish you all the best for your upcoming examinations. Thank you, have a good day.